यह आकार के सच्चे हैं, सुरताल के पक्के हैं आज के हमारे दिल से सैटर्डेस स्वेशल में मैं आपके मुलाकात करवाने वाली हूँ उसे एक बेहतरीन और उंदा, one of the popular music director, a singer of Bollywood, None other than Manan Shah, इस वक्त हमारे साथ है, बहुत-बहुत स्वागत है आपका Thank you Shibachi, thank you so much for calling me on your special show, हम काफी time से मचा रहे थे कि आप हमारे शो में आजा है चुकि आपने बहुत कम मुम से शुरुआत की थी, you were 5 जब आपने शुरुआत की थी, at the age of 5 और 5 साल की उम्र मैं, आपने शास्त्री संगीत सिखा था? जी, बिलकुल, मैंने शास्त्री संगीत की शुरुआत है, जो basic level की training है, at the age of 4 and a half, मैं कह सकता हूँ, 5 से भी कम उम्र तो यह मेरी मदर को मैं क्रेडिट दूँगा इसमें, कि उन्होंने मेरी टालेंट को पर्खा, उन्होंने जाना कि यह music में कुछ कर सकता है अच्छा, आपकी मदर अशुसेट थी? अच्छा, आपकी मदर अशुसेट थी? तो फिर उन्होंने डिसाइड कि उसको क्लासिकल म्यूजिक की ट्रेनिंग पहले दी जाए अच्छा, कौनसा वो पहला राग था जो छेडा था आपने और कौनसी पहली वो दुन थी जो आपने बच्पन में ही बनाई और दी? बच्पन से दमाग में चलती है और फिर गाना सामने आता है। पहले सवंभारी हो जाए। डश्कता नहीं ऊसने का कईिसें नहीं संद्धिश्व कि में प्रब्राब का कि इसमें उस्राइज उसें उसमें स्तिम wszyscy शलूट, सारंगी हो जैयो tutor disciplined बंदर नहींकuliえーे TV बितन नहीं है Вसी खाइर anlat मन है, भीगा भीगा सा है समा, भीगी भीगी से आग है, भीगा भीगा सा है धुआ, होना सुबार और बे बोजा ना जाये जाये ना ये घड़ी, सावन बैरी, सावन बैरी, आग लगा है, सावन बैरी, सावन बैरी, क्यो ना आए, सावन बैरी, आपको नहीं लगता कि आप कुछ हटके हैं, कभी-kभी अपने, जब आप मा की लोगं का देखते होंगे तो लगता होगा, क्या वेस्टर इंस्रूमंट का ज्यादर इस्तवाल कर रहे हैं, मैं वाकई में इंडियन हुटाल थो कि मैं कहता हूँ कि मैं क्लास के इंस्रूमंट का प्रयोग करके इतने ची दुने देता हूँ, कभी कभार समय अंदर अंदर लगता होगा, यार इसा मैं इंसे बिलकुल जुदा हूँ, कुछ नया करने की हमेशा से इच्छा रहती है, यह उन्हें रहती है, लोगों के सामने कुछ नया पेश करने की हमेशा से जो एक अंदर की अंदर चाहा रहती है, वो हमेशा से ही रही है, पहले से बदपन से रही है, कुछ नया देना है, कुछ नया करना है, अच्छा इसी तरस पर अख्या मिला वांगा भी है, उसमें भी आपने पराने instruments का इस्तेमाल किया है, बहुत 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 की से सामते है, वह थिए पॉले पॉपलर के लिए चुछ और और अरिजीट ने भी भी बहुत बखु मिलभाय और साथ में मैं नई सिंगर को शुरूती शशिधरन गया है कि आवाज में जो डेप्थ है वह मुझे बहुत बड़ा पसंद आया और शुर्फ दो साल की साथ नहीं तो लोगों का 6-7-7 साल की साथ गुजाने के बाद कानी है क्योंकि उस दो साल के अंदर हमने लगभग 28-30 फिल्मों पे साथ में काम किया है जो दूसरे music directors 7-8 साल लगाते हैं जो आप कहते हैं तो मैंने 2 साल में अचीव किया है लवली तो मतलब बहुत आगे थे आप बहुत ही और प्रितम दा भी उस ताइम पर अपने करियर के पीक पे थे पे थे आल्बंस आफ्ट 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 तो वैसे एज़ते दौर कि उसके दौर में उनकी बोडीकार भी आई थी, रेडी भी आई थी रेडी बोडीकार या इस टिपने तो उस्थार पार आट करें कि लेकिन फिल्हाल जो हम चाहते हैं कि अख्या मिलावांगा हो सडेकोल बैजा मेरे दिल्दात हाल सुनले तेरे लिए यारा मैं हूँ किन अबे आल सुन ले तेरे लिए गीत गावांगा मैं तुझ को ही यार बनावांगा मैं अखिया मिलावांगा अखिया मिलावांगा अखिया मिलावांगा अखिया मिलावांगा आप देखिये अरेजीत, रात्वत अली कहा अंगीतिवारी और टेरे लिए की सब बना कनेक्षिन है आपके उस फेवरिट में आप है इसेडिया प्रितम साहब के अिस बार में भी सवाल झालय जाना चाहेंगे आप कितना प्रितम साहब को जानते हैं अब तेरे लिए आपका गाना आत्यफ असलम ने आवाज दी उसके बाद अगरम प्रीतम साहब के बात करें जब प्रीतम साहब आए तो जीत गांगुली के साथ उनकी टीम है जीत प्रीतम उन्होंने एक साथ कहीं फिल्म है की बाद में एज इन आपको बगए मुझे बताना है वो पहली फिल्म उन्होंने दी उसमें आपके फिल्म का भी एक ताइ तो आपके तेरे लिए की बात करें तो आप अपना तेरे लिए के बाहर में बताएं तेरे लिए और आतिफ असलम के साथ कैसे कॉंबिनेशन शुरू हुआ है आपका और आतिफ का तेरे लिए के बारे में आपको थोड़ा डीटेल में बताना चाहूंगा तेरे लिए इनिश्यली एक इंग्लिश सॉंग था जो मैंने कंपोस किया था जो मेरा एक दोस्त है बचपन का हर्ष यह रिटन आ इंग्लिश पोयम उसके ऊपर मैंने इंग्लिश सॉंग मैंने कंपोस किया था जो धुन है उसके बाद मैंने यह इंग्लिश धुन विपूल जी को सुनाई थी विपूल शा जो कि नवस इंग्लिण के डिरेक्टर है तो उन्होंने यह सुनी उनको बहुत पसंद आई और रही सग्जेस्टेड कि आप इसको हिंदी में ट्रांसलेट करें और फिर देखे बाद पसंद आया और फिर यह बहुत फास-पास जो बनी है हां हां एक बनाने में तयार करने में कुछ समझने आता बाद ताइम लगता है बाद जल्दी जल्दी बन गई और इतनी अची बनी और आपको पसंद आई रहता है तु ही बता कौन तू है मेरा कबसे तू दिल मे रहता है क्या पता क्यों लागे मुझे तेरे बिन जिन्दगी एक पल भी कभी पाएगी ना खुशी तुझ को पहचाना मैंने तब जाना क्यों जिन्दा हूँ मैं तेरे लिए सर्फ तेरे लिए हर बल रहूं मैं सर्फ तेरे लिए तेरे लिए सर्फ तेरे लिए पॉल करना नहीं थिए हरपल रहूं मैं शिफ तेरे लिये वह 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 सूपर सूपर amazing यूर प्रिस प्रक्जर, आपको सारे गाने कुछ ही गाने साय और resting मुझे利्म को यूद आपने कुछ लव जैसा मैं जो गाना गाया था प्रितम दाकवस में संगीत था जब आप भी के साथ थे तो भी बहुत अच्छा sound किया है मुझे कही न कही जब मैं सुनती हुना उस गाने को मुझे लगता है कि शाहिद आप कही न कही आप कही आप आप कही आप कही आप कही आप से मुतासर थे बिल्फ को बहुत सारे music directors तो इसमल को एक आप में तो अप्रितम एक आप कही आप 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 में आप और प्लस वह क्या उस ताइम पर आप मैं वोईस वईयंग आज से करीब 10 साल पहले 10 साल पहले 10 अपर एक तो क्या हुआ आप आप हमेशे रहती है तो सोचे वाली बात पहले पर एक certain maturity voice में आती है कुछ सालों बाद जो आपको दिखाई दे पती है especially आपका जो bass tone होता है वो एक नया tone generate होता है आपकी voice में मैं जो AR MR वाली आवाज की बात करी थी कि जिसके कुछ अन्ष आपके उस गाने में मिलते हैं कुछ लव जैसा हो जाए उसके बाद में ब्रेक ले ले तो देन विल्क रवाग शुआ कभी मैं जीना चाहूं कभी मैं बूलू जीना कभी मैं बूलू जीना कभी मैं मांगू ऐसे कभी मैं चाहूं ये हो कभी मैं चाहूं वह हो कभी मैं भी किसी का करूं इंतिजार हो थोड़ा सा प्यार थोड़ा सा बाद ले थोड़ा सा बैले थोड़ा सा मच ले ये दू अब की बार मेरी भी है ता मनना किसी का तो है बनना किसी से जूठारू दूकारू मैं तक रा हो थोड़ा सा प्यार हो थोड़ा सा प्यार थोड़ा सा प्यार थोड़ा सा प्यार इंसान चाहता है ले कि बहुत जादा प्यार भी चाहता है क्यूंकि जिदी बड़ा दिल है और जिदी है दिल जिदिय हदिल जिदिय हदिल आपने गाया है नमस्ति इंग्लेंड में तो चलिए इसके बाद मैं आज से कुछ पूछूंगे लेकिन फिल वक्त लेना पड़ेगा एक छोड़ा सा ब्रेक के पार देखते रहें अपनो चेहते प्रोग्राम धिल सिल लाइब आज हमारे साथ है बादी पेत्रीन, मुजिक दियक्टर और सिंकर अब अलवर्ड, मनन शाह देशे लाइब ब्रेक है पार आप सभी काता है दिल से स्थक पाल है बड़ा ही मुजिकल माहौल है रोज होता है मुजिकल माहौल लेकिन संगीत पर कम एख rh Chin, लोग है अज साध कर देशी को अदी को और जोजदीEND करें करें तो बाद कुछ और ही अच्छी बनती है मनन शाह हमारे साथ हैं जिससे साथिचरा स्थ में बहुत मज़ा आ्रहा उड़ा है hai जब कोई ऐसा म्यूजिक देटर और कोई सिंगर तुराने म्यूजिक देटर से हलका फलका मुतासर होकर अपना कुछ अलग दे तब मुझे ज्यादा चलगता है वाद करने भूसके आपने चलगता लगा को मा वनदे तुमों कर था तु मुझे आगे बढ़ने कर दोक्ता कुई वाद से अफिर के ऐसास्टे करूंब एपक साहरूune पुराने लोगों में जो उन्होंने मेलडी बरकराय रखते हुए अच्छे रागात बर गाने दिये हैं उन्हें कौन से इसे मुजिक ब्रेक्टर से जिनसे आप मुतासर थे और किस तरीकी से आपने शुरुवात की कि राग बेस सॉंग मुझे देने यह मुझे बताएं राग के जो नौलेज है वो मेरे गुरुजी से मुझे मिला जिन्होंने मुझे पहले फर्स्ट इलेवन यर्ज जो ने मुझे ट्रेनिंग दी लेट पंडित विनायक वो राजी वो एक कंपोजर बेस्ट गुरु थे एक बहुत अच्छे कंपोजर थे और उनको जो राग का नौलेज था उनने सब मुझे दिया उसके बाद जो राग के पहचान है जो अंग होते है रागों के हर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जितने भी राग होते हैं मैंने उनको डीटेल में स्टैडी करना शुरू किया तब तक फिर विनाइक जी पास्ट अवे इन 2006 उसके बाद अधिंग तो असके बाद अधिंग उस्ताफ गुला मुस्ताफा खास से मैंने तुरू किया बात है जो 9 साल से मैं उनसे सीख रहा हूं और उनके यह तो भंडा उनको आण मैं मुजे रियाज करना रियाज कर आए तुरू? क्या झाल से रियाज करके तो अ honoring a song that है consistent 관onalityος in England कि की नहीं है or पना यह 一般 पुमिजित या फेवरिट राग है और बहुत सारे हैं लेकिन मेरा सबसे फेवरियट है तोडी जो की सावन बेरी में आपको सना ही दे पड़ेगा तोडी राग की जो एक इंटेंसिटी और एक रूह है जो दर्द है वसे हिरा और बच्पन से मैं वह राग इतना सुनता है हूं दर्द कुंसा रहा आपके बच्छम से ही आपके पाश। दर्द कॉनसा था यह बता हो दर्ड कॉनसा था है? संगीत में दर्द थी होता ही यह दर्द भीन संगीत कैसे बने का इस दिए है वो इन्टेंस्टी शिद्दत आती है वो अपने आप में ही था एक मेलेंक्ली जो होती है एक अर्टिस में वो बच्पन आपका कैसे गुजरा अच्छा था कुछ प्रॉब्लम्स थी लाइफ में या कुछ जहला अपने लाइफ में होता है क्या थे अपनेहिए कोई ऐसी चीज जो आपकी तिल ऑफ दिल पहुंचाती है लाग बात बन जाती है इसे ऐसी बाट थेस नहीं पहुंचाती है लिए लिकिन मुझे मेरे फैमिली के लिए बहुत पियार है I'm very emotionally attached to my family you're very emotionally ? that's why you met that emotional thing you do emotional factor współprår by some attached to my family और हर एक राग एक समय में गाया जाता है, सुभे हो गया, शाम हो गया, रात हो इस प्रहर होता है अब समय के आपने बात की और फिल्म नमस्ते इंग्लैंड का कौन-कौन सा गाना जो है जो सुबह आपने कंपोज किया सुबह उठते हैं आपके जहर में धुन आगे आपने कंपोज की किसर से दुने उठता हूँ वो मेरे लिए सवेरा होता है तो जैसे कि आप धूमगड़क का मेरी कंपोजिशन है अगर मान के चलें वो राग मिया मलहार के आदारित है हल्की सी उसका मिया मलहार के उसका एक ख्लेवर है भारष वाला ना तो मैंने बारिष में ही अपूज किया था दिल है इस बेस अपने आप गए लिए ज़ंग रस के ला गए और एक इवनिंग का राग और वो ईवनिंग में ही नहीं रहा ता ए और तभी ही मुझगा का मन कौनसी धुन आपने बहुत जल्दी मुकमल की है कि धुन को बनाने में ताइम लगा है मतलब जहन में नहीं रहा था सुमर से शाम हो गई लेकिन बात नहीं बन रही थी एक धुन है जो कमांडो 2 में थी जो कि अर्मान मलेक ने गाई थी तेरे दिल में वो सबसे जल्दी मालब I would say in 20 seconds वो मुखडा ओगा है मेरा और 20 seconds काई मुखडा है वो लवली तो वो मुखडा हो जाए बिलकुल बिलकुल तो वो गईस्वाब रहे तेरे दिल में क्या है तू बताँ रहे तेरे दिल में क्या है तू बताँ रहे नेनों से ही कर दे तू इशारे, तेरे दिल में क्या है तू बता रहे मैं अभी भी आशे ये कह रही हूँ आपको सारे गाने खुद गाने चाहिए आपका रही मैं निकलते विल्कुल आकार के सच्चे हैं आप सुरताल के पके हैं बिल्कुल अचरीवाद है जैसे आपने का बट एमोशनल है जब तक संगीत के प्रतियाप एमोशनल हो जजबाती ह तब तक रुहानी connection आपका नहीं बैसता, तब तक धुने बैसतर नहीं आती है सबसे बहतुरीन compliment अब तक का जो आपको मिला है आपके संगीत को लेकर या आपके संगीन को लेकर सबसे बड़े compliment तो मेरे fans ही है जो इतना appreciate करते हैं मुझे यह मेरे लिए तो सबसे बड़ा compliment है कि fans मेरा गाना सुनते है especially अभी फिलाल में जो अख्या मिला मंगा रिलीज हुआ है गाना we have more than 600 covers तो 600 लोग online अगर अपका cover गा रहे हैं आपको उनी के voice में अपका गाना सुना रहे हैं सबसे पहली बात तो I got an opportunity to listen to more talent कितने अच्छे-च्छे singers गाना गा रहे हैं और अख्या मिला भांगा जैसे मुश्किल गाना cover कर रहे हैं cover कर रहे हैं और दूसरी बात है जो आपके बार में मैंने सुनी है कि आप folk singers को चाहते हैं कि वहार एक गाने में आ जाए आज फिल के दौर में folk singers को भी आपनाना चाहते हैं folk singers, kawals kawals क्यूंकि एक जमाना था जब kawals और folk singing जो है वह बहुत होती थी फिल्म हों उसका अमलो दखल होता था हमारे पुराने music composers कोशिश करते थे कि अपने culture को जिंदा रखें वह आप कर रहा है यह बहुत बड़ी बात है कवाल को मैंने कवाल को मैंने कवाल जो है इस country के बहुत popular singer है कवाली music में सूफी music में जिन गानाम है दुरूव संगारी जो कि नुसरत फतेली खान साब के शागिर्त थे वा लवली और उन्होंने मेरा पहला गाना गाया था कमांडो वान में लुट जावाँ जो एक पार्टी नंबर था और राग सोहिनी के अधार पर था क्या अबवात है वह हो जाए बिलकुल बिलकुल यस तेरे नैना तेरे नैना बेखबर मैना सोया रात भर यार तू है प्यार तू है राह तू रफतार तू है नाम तेरे सब कुछ मैं कर जावा लुट जावा तेरी बाओं में मैं लुट जावा तेरी राओं में मैं लुट जावा तेरी बाओं में मैं लुट जावा यसे अरेंज किया है आप लुट जावा का ही जिकर कर रही है तो इसे अरेंज किया है रंजीत बारुट जी ने बहुत बेश के बड़े ड्रमर है और खुद प्रोग्राइमर बहुत अच्छे है और इस गाने की खासियत है कि in spite of being a party number हमने ये पूरा गाना right from the rhythm to music everything, सब कुछ live किया है, 100% live that is super, राग bass है आपके गाले तो किसी ने किसी music director से आप मुतासर तो होंगे बहुत से music composers I would say Pancha Mada, Shankarja Kishan है आप Naushad साब को मान दीजिए, SD Burman सारे उस time के composers जो भी थे सारे राग के आधार पर ही compose करते थे, most of the compositions और ये बहुत inspiring और ऐसे इस तरीके से compose करते थे, जो कि उस बात से मैं बहुत inspire हुआ हूँ कि melody को आप अगर राग में compose करते हो राग के basis पे तो उसे कैसे camouflage करते हो और फिल्म सॉंग के situation में suit करते हो राग ना सुना ही दे पड़े राग ना सुना ही दे पड़े ये बात आप में भी है मुझे लगता है कि हमी दोगों से सिखा आप में परता हूँ मैं script परता हूँ और situations depth में परता हूँ वरी लाइब रिए मूद डिजाइन करता हूँ तो मनन जी मैं जाती हूँ जाते जाते आप थोड़ा जुगल बनी करें आप चाहें तो पुराने एजडी परण साब पंचंदार साब की दुने भी ले सकते हैं और उनको मिला के अपनी दुनों को साथ में जोड़के आप कुछ पाकेज हमें दे जाते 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 हैं वाँ वाँ इस इंटरिस्टिक हमेशरेश्यमिाजी की आप बहुत बड़ा थे अपने पहल थे जाते मैं आप रहा रहा हूं जहां रहा हूं वह बहुत ही इंस्पाय्ट हों के आपने एक गान और दिया है ऐसी बहुत सारे डूने बनाई हैं उस गाने से इंस्पायर होएज वो सुन सुन के तो सुन सुनके कुछ नया मैंने अलग रागों में दिया है तो गाना मेरे दिल को बहुत छू जाता है तो गिल सुन्ग दैट ये जो दिल की बाहुत है कहने को साथ अपने एक दुनिया चलती है पर चुके इस दिल में तनहाई परती है बस याजात है तेरी आजात है तेरी आजात है कहता है ये दिल जिन्दगी रात है और तुम राशनी रहता है ये दिल यादों की दुनिया में जो है तुमसे बनी ठैता है ये दिल तुम बनिक ऐसे दुन जो है तनहाई की बहता है ये दिल दर्द की उस नदी में जो है बह रही सारी मजबूरियां आ गई है दर्मियां मगर दिल हटेला के है तुम ही इसकी हो तमन्ना तुम ही इसकी आर्जू दिल है मेरा एक जजीरा तुम समंदर जार्जू दिल का मैं क्या करो मैं जियो या मरू क्या करो क्या करो तुम कहो क्या करो सबात्र बहुत ही वंडर्फूल बहुत ही अशजीरा नदे लिए आपकी मुजिक आपके संगीत की और जिस तरेके से जदीद दौर में आप राग बेस्ट गाने देते हैं और उसके अबशिधता वो वो अपने आपने काबले तारीफ है, आप नई नसल के लिए बहुत कुछ दे रहे हैं, बहुत अच्छा कर रहा हैं, आप आपके लोग इंस्पायर हैं, मुतासर हैं, मैं चाहती हूँ, और भी लोग मुतासर आपके धुनों से रहें, थैंक्स अलोट, और जाते जाते एक बा पेज़ बहुत पनाव